दोस्तों, मैं रणवीर सिंह स्वागत करता हूँ फिर से आप सभी का आपके अपने परिवार RamBa Classes में। तो दोस्तों, हम लोग बात करने वाले हैं और जैसा कि सरगर्मियाँ बहुत तेज़ हो चुकी हैं यूपीपी एग्ज़ाम के लिए और कहीं न कहीं ऐसा लगभग लगभग निर्धारण हो हो चुका है कि यूपीपी का कहीं न कहीं इस साल आप एग्ज़ाम दे पाएंगे, है ना। तो कुछ महीने, एक दो महीने के अंतराल में आपको notification देखने को मिल सकता है। और फिर क्या-क्या चीज़ें हैं, strategy क्या रहनी चाहिए, चूँकि एक चीज़ तो बात समझ में आ रही है, कोई भी वैकेंसी सामान्यतः जैसे ये पुलिस की भर्ती है और भी कोई वैकेंसी आजकल जो है पंचवर्षीय योजना है, है ना। और अभी तो पंचवर्षीय है, बाद में वो कहीं नीति आयोग जैसा ही ना हो जाए, समझ रहे हैं ना। तो पंचवर्षीय योजना का अर्थ यह है कि अभी क्या है, कोई भी भर्ती, एक भर्ती आ रही है तो दोबारा रिपीट होने में उसको चुनाव का इंतज़ार करना पड़ता है। चुनाव का इंतज़ार करते करते बीत जाता है पाँच साल, है ना। तो पाँच साल बीतने का अर्थ ये है कि जो एस्पिरेंट्स एक बार एग्ज़ाम दिया, ये ज़रूरी नहीं है कि अगली बार वो दे पाए। मेरी बात समझ पा रहे हैं? और कुल मिला के ऐसी बड़ी भर्तियों की बात कर रहा हूँ स्पेशली, ठीक है। और बाकी सभी भर्तियों का सेम स्थिति है, है ना। अरे तो फिर उसके लिए आपको डू और डाई यानी करो और मरो का स्थिति है। और इसमें हम लोग क्या चर्चा करने वाले हैं, यदि करो और मरो का मामला है तो हम लोग क्या जानेंगे। सबसे पहले syllabus के बारे में जानना जानना है हम लोगों को, आपको जानना चाहिए, है ना। टारगेट क्या रहना चाहिए, टारगेट तो एक टारगेट क्या होता है, वो टारगेट है यदि आप, हालांकि ये मिनिमम है, है ना। मिनिमम का मतलब ये नहीं है <clears throat> देखिए अभी पिछली भर्ती जो आई थी वो 2018-19 में, ठीक है, तो हम कहें 19 में कंप्लीट हुई है, 2019, 2018-19 की, तो उसमें कट ऑफ वही एक सौ पिचासी, एक सौ नब्बे, दो सौ के अंदर जा रहा था। कितने में से, आउट ऑफ 300। यानी कि अभी syllabus के बारे में जानेंगे तो हम ये भी देखेंगे कि हमें किस सब्जेक्ट में कितना ध्यान देना चाहिए, और वो भी वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो 2019 के बाद भाई साहब 2018 की ही भर्ती मान लीजिए, 2018 से 2023, तो 2018-19, 2023-24, पाँच पाँच साल, ठीक है। तो तीन महीने में चूँकि notification एक दो महीने में देखने को मिल जाएगा, और ज़्यादा से ज़्यादा एक से दो महीने या जो भी टाइम मिल जाए, ज़्यादा मिल जाए तो अच्छा ही है, notification पहले आ जाए बाद में टाइम मिल जाए, है ना। क्योंकि बहुत सारे लोग ओवर एज हो रहे हैं तो जिनको मौका भी शायद ही मिले।
तो प्रीवियस ईयर पेपर का क्या इसमें रोल है, फिर तीन महीने में सौ परसेंट कैसे गारंटी सहित आप जो है एक वर्दी ले सकते हैं, वो चीज़ है। तो और एक बात ये भी इसमें है कि सिर्फ पढ़ने वालों का सिलेक्शन नहीं होगा, सौ परसेंट ये सही बात है, सिर्फ पढ़ने वालों का कभी सिलेक्शन नहीं होता है, ये लिख के ले सकते हैं आप, सिर्फ पढ़ने वाले। और स्पेशली यूपीपी, यूपीपी का जो syllabus है वो सिर्फ पढ़ने वालों का नहीं है, सिर्फ पढ़ने वाले कभी भी, बहुत पढ़ने वाले भी नौकरी नहीं ले पाएंगे, है ना। स्मार्ट strategy से ही आपको आसानी से नौकरी मिल जाएगी। बहुत तोप नहीं है, बहुत सामान्य सा एग्ज़ाम है, बहुत तोप नहीं है, बहुत सामान्य सा एग्ज़ाम है, छोटा तो नहीं कह सकते, है ना, कोई की कोई भी भर्ती कोई भी नौकरी छोटी तो है नहीं। तो अभी syllabus के बारे में चर्चा करते हैं, है ना, और फिर बाकी चीज़ों के बारे में अभी देखते हैं क्या कैसे चीज़ें रह सकती हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं syllabus के। सबसे पहले syllabus ही तो जानना ज़रूरी है, है ना। तो syllabus के मामले में क्या रहा है, यूपीपी की अगर syllabus को जानना है तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा, इसमें पांच चीज़ें आने वाली हैं, है ना, पांच चीज़ें, इसको ये कलर लिया जाए, पांच चीज़ें आने वाली हैं जिसमें आपका जीके जीएस, जो मैथ्स है वो, रीजनिंग और रीजनिंग, यही strategy आपको अपनी सेट करनी है कि सिलेक्शन कैसे होना है, और फिर Hindi, ठीक है। syllabus यही है। एक दो क्वेश्चन का उतार चढ़ाव आप देख पाएंगे। तो जीके जीएस का जो क्वेश्चन है वो आपको अड़तीस देखने को मिलेगा, यानी कि टोटल 150 क्वेश्चन है। 150 क्वेश्चन जो है आपका बनना है कितने अंक का, 150 क्वेश्चन जो बनेगा वो बनेगा 300 अंक का, ठीक है। ये तो पीला ही पीला हो गया, ठीक है, 300 अंक का बनेगा। तो उसमें सामान्य ज्ञान का जो क्वेश्चन है वो 38 क्वेश्चन बनेंगे। मैथ्स, मैथ्स जो है 19 क्वेश्चन, यही सबसे बड़ा फैक्टर है, समझ रहे ना। अब देखिए यहाँ पे नए जो एस्पिरेंट्स हैं उनका क्या होने वाला है, जो पहले से बहुत समय दे चुके हैं उनका। तो देखिए नए स्टूडेंट्स के लिए तो ठीक है, जो है सो है। यहाँ पे सबसे ज़्यादा आगाह होने की ज़रूरत है जो पुराने स्टूडेंट्स हैं, पुराने समय से तैयारी कर रहे हैं। कभी भी जब आप इन पोर्शन को आप देखते हैं, ये रीजनिंग का ही दोनों पार्ट है, मानसिक योग्यता जिसमें आपको <clears throat> मिस, मिसिंग नंबर रहेंगे, सीरीज ढूंढनी होगी, कुछ इस तरीके से क्वेश्चंस आपको रहेंगे, ब्लैंक्स भरना होगा वो वाले, है ना, कि कौन सा भिन्न है इस प्रकार का। बाकी पूरे रीजनिंग का पोर्शन इसमें है जो टोटल 38 क्वेश्चन ये भी रहेगा, सैंतीस से अड़तीस क्वेश्चन, ठीक है। तो बाकी 19 क्वेश्चन ये रहेगा, उन्नीस दूनी अड़तीस ये होएगा, है ना।
तो उनको आगाह होना है जो पुराने हैं। क्यों? क्योंकि भाई जो रीजनिंग है, जब आप नए नए सीख रहे होते हैं, मैथ्स और रीजनिंग की तैयारी कर रहे होते हैं, तो मैथ्स आपको, जो सभी के लिए ये बात नहीं है, सामान्यतः मैथ्स में आप अभी बहुत पारंगत नहीं होते तो आपको रीजनिंग बड़ी अच्छी लगती है, रीजनिंग आप आसानी से लगा भी लेते हैं। लेकिन जब वहीं आप समय दे चुके होते हैं और मैथ्स आपको फिर आसान लगता है कि यार चूंकि मैथ्स अगर आया, मान लीजिए 25 क्वेश्चन अगर मैथ्स आ रहा है तो आप 25 में से पूरा 25 आप टैकल कर लेंगे और गैप भी नहीं होगा, है ना। लेकिन रीजनिंग में आप गारंटी नहीं ले सकते कि भाई जितना है उतना ही आएगा। समझ पा रहे हैं मेरी बात को? रीजनिंग में आप गारंटी नहीं ले सकते, कुछ ना कुछ आ, हो सकता है कि जो वो सीरीज बना रहा वो अलग हो, है ना, उसके अनुसार दूसरा डेटा हो तो कुछ एक इक्का दुक्का नंबर गड़बड़ हो जाता है। तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा उनको प्रैक्टिस करनी है। तो सिलेक्शन वही होगा जिनका उस समय का टाइम ठीक गुजर जाए और प्रैक्टिस बहुत दबा के करनी है। उसके बाद Hindi है। अब सिलेक्शन किनका होगा? जिनका ये तो 19 नंबर में से इक्का दुक्का की अलग बात है, सारे आने चाहिए, ये ज़रूरी नहीं है कि सबके लिए, जो मैथ्स जिसका मैथ्स अच्छा है वो है ना, तो आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो एक पोर्शन, दो पोर्शन, तीन और चार, ये ऐसे पोर्शन हैं जिसमें आपका जो अटेम्प्ट है वो 95 टू 100% होना चाहिए। मेरी बात समझ पा रहे हैं? 90, 95 टू 100% होना चाहिए। लेकिन ये तो फिर बहुत व्यापक, फिर तो आप टॉप कर जाएंगे। तो वास्तव में इतना आप कर सकते हैं, है ना, कुछ ही छूट पाएंगे, दो चार क्वेश्चन जाए अलग बात है, इन सब में दो चार क्वेश्चन कोई नहीं मिलेगा, गलत हो जाएगा, ठीक है। और जीके जीएस में, जीके जीएस की बात करें, मैथ्स में भी, अब यहाँ पे सबका अपना अपना अलग भी हो सकता है, क्योंकि जिसका मैथ्स और रीजनिंग स्ट्रांग ना हो तो उनका ये और ये ये पूरी तरीके से <clears throat> बढ़िया तरीके से सधा होना चाहिए। इसमें सधने का मतलब क्या भाई साहब, इसमें जो व्यक्ति 70 से 60% कर देता है वो बेहतरीन है, है ना। 60 से 70% यदि जो करने वाला व्यक्ति है वो बहुत अच्छा है, 60 से 70 अगर कोई कर पाता है तो, नहीं तो सामान्यतः 50% लोग करते हैं, है ना। तो वही बात है, 22-23 क्वेश्चन यदि आप कर पाते हैं, 25 कर लेते हैं, है ना, अटेम्प्ट तो कम से कम कर ही लेंगे, तो ये अच्छा माना जाएगा जिनका ये बेहतर हो। Hindi के सारे क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं, यानी कि Hindi को कई बार रिवाइज करिए और इन सब का लगातार आप प्रैक्टिस देते रहिए और फुल टेस्ट भी लगातार देते रहिए।
बात समझ में आ रही है ना? अब कितना अटेम्प्ट करना है, कितना मिलेगा वो अलग विषय है, लेकिन आपका अपना टारगेट अटेम्प्ट के लिए इन चारों पोर्शन में 95 टू 100% अटेम्प्ट होना चाहिए, वहाँ पर आपका इतना होना चाहिए। समझ रहे हैं, ये यथार्थ है। अब देखिए सिलेक्शन किसका होगा किसका नहीं होगा, सेम एक ही बात कहने की इसमें ज़रूरत है कि जो लोग लगातार प्रैक्टिस में होंगे, है ना, जो लोग प्रैक्टिस में होंगे उन्हीं का सिलेक्शन होगा, और जो प्रैक्टिस से बाहर होंगे उनका नहीं हो सकता है। लक बाय चांस तुक्का तुक्का भी नहीं लगना है। और अगर पैटर्न की बात करें, पैटर्न क्या होने वाला है, तो हाइब्रिड लेवल पे होने वाला है, तो आपको ऑनलाइन मॉक टेस्ट ज़्यादा देना चाहिए। मतलब आपको क्वेश्चन आपको मॉनिटर पे दिखेगा, कंप्यूटर के मॉनिटर पर, और ओ एम आर सीट आपको गोला करना होगा। बात समझ में आ रही है? तो ये चीज़ें हैं। अब टारगेट जो है 220 में आपको इस वर्ष मतलब मिनिमम रखना है कि भाई 220 नंबर का अर्थ हुआ 110 आपको काट पीट के क्वेश्चन सही करने हैं आउट ऑफ 150 में से, है ना। तो अपनी सिलेक्शन को आप मेक श्योर कर पाएंगे। आपको इससे अधिक टारगेट लेकर के चलना है। जैसे मैं अटेम्प्ट की बात कर रहा हूँ तो अटेम्प्ट में कुछ गलतियाँ होंगी, आपका एक्यूरेसी में दिक्कतें रहेंगी, तो उस तरीके से काट पीट के इससे अधिक ही नंबर बन रहा है, है ना। तो अटेम्प्ट लेना सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है। अटेम्प्ट लीजिए, और ऐसा भी अटेम्प्ट मत लीजिए बस आंख बंद करके अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बोल करके। उसके लिए आपको पढ़ना होगा, और पढ़ने का मतलब सिर्फ पढ़ने वालों को कभी नहीं सिलेक्शन होगा, ये रियलिटी है। 100% पढ़ने वालों का सिलेक्शन नहीं होता है, सालों साल सिर्फ पढ़ते हैं तो उनका सिलेक्शन नहीं होता है। आप एक बार मेरी बात को बड़ा गांठ बांध लीजिए, बहुत गंभीर बात करने जा रहा हूँ। एक बार आपको मैथ्स पढ़नी होती है, एक बार में आपको रीजनिंग पढ़ना है, ठीक है, बस उसके बाद नहीं पढ़ना है कभी भी, कभी मत पढ़िए। सिर्फ आप इन स्पेशली मॉक दीजिए, टेस्ट दीजिए, है ना। और मॉक देने के बाद देखिए कहाँ गलती हो रही है, फिर आप शार्प होते जाएंगे, शार्प होते जाएंगे और आप मास्टर बन जाएंगे। समझ रहे ना? मैथ्स और रीजनिंग दोनों की बात कर रहे हैं। रीजनिंग का लगातार बदलता हुआ पैटर्न, तो आपको प्रीवियस ईयर जो अभी 2018-19 के जो पेपर हैं उनको आप देखिए, और फिर आप समझ पाएंगे कि करंट अफेयर भाई 37-38 में से करंट ही 14-15 पूछ ले रहा है, 15 पूछ ले रहा है, तो वो भी ज़रूरी है, ठीक है। तो इन सब्जेक्ट्स, सब्जेक्ट्स के लिए आपको मॉक टेस्ट देना, देना सबको है, लेकिन स्पेशली इन पे किताब भी उठानी है। Hindi में किताब भी उठाइए, जीएस में किताब उठाइए, है ना, क्लासेस देखिए। और मैथ्स और रीजनिंग में अगर आप, आपको लगे कि ये टॉपिक कमज़ोर है, एक बार पढ़ने के बाद लगे कमज़ोर है तो उसको फिर से एक बार देख लीजिए। लेकिन ये मत करिए कि एक बार पढ़े हैं शुरू से शुरू करके और फिर वापस आए, फिर मुँह धुल के फिर शुरू से 2-4-6 महीने पढ़ना शुरू किए, सिलेक्शन नहीं होगा।
एक बार पढ़ लीजिए फिर मत पढ़िए, सिर्फ मॉक टेस्ट दीजिए, सवाल सॉल्व करिए, कठिन आसान जैसा है आप पूछिए, जानिए, एक दूसरे से समझिए, जो आप, अ, जो भी आपके पास अवेलेबल सुविधा हो उससे, ना कि सिर्फ किताब को रिपीट करिए। समझ रहे हैं ना? मैथ्स रीजनिंग की स्पेशली बात कर रहा हूँ। और सिलेक्शन का सबसे बड़ा फैक्टर रीजनिंग और Hindi ही है। जिसका Hindi और रीजनिंग हो गया कंप्लीट, उसका सिलेक्शन हो गया कंप्लीट। बाकी तो सामान्य नंबर औसतन ला के आप सिलेक्शन ले सकते हैं, समझ रहे हैं ना? तो भाई अब की बार वर्दी पर अधिकार करना है। तो जो मेरी बात है उसको पहली बात तो जिसका भी अभी भी syllabus नहीं हुआ है, बहुत सारे लोग अभी क्या है ना, अभी सोए होंगे, अभी जगेंगे धीरे धीरे। कब जगेंगे? आमतौर पे रूरल क्षेत्र में लोगों का यही, अ, ज़्यादा जो आउट क्षेत्र में होते हैं, या हम कहें तो कम अवेयर वाले क्षेत्र होते हैं, उनमें क्या होता है, तैयारी तभी से होती है जब फॉर्म भर देंगे, और बाद में रोते रहेंगे कि नहीं मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ। सिलेक्शन उसी का होगा ना जो बिना वैकेंसी आए लगातार तैयारी कर रहा है, उसका सिलेक्शन थोड़ी होगा। फॉर्म भर के आ गए, अच्छा सा फॉर्म भर दिए, हाँ ठीक, चलिए अब एक महीना पंद्रह दिन पढ़ते हैं, तैयारी करते हैं, फिर देखेंगे, ख़त्म। ठीक है। तो आई होप कुछ चीज़ें अभी रह नहीं गई होंगी। अगर कुछ चीज़ें रह गई हैं तो आप, अ, कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। syllabus के बारे में हम लोग चर्चा कर चुके हैं, और विधिवत syllabus यदि चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। और अप्रोच क्या रहना चाहिए, मैं म-, सिर्फ मोटा-मोटी इस पर चर्चा किया हूँ तो, और लेकिन यथार्थ बात कह रहा हूँ, अगर आप इस पर बहुत गंभीरता से अमल में, अब देखिए अब लोग क्या करते हैं, जैसे बहुत सारे लोग क्या करेंगे कि भैया आप जो है ना, अ, टाइम टेबल, टाइम टेबल बना लीजिए, ये फलाना कर लीजिए। देखिए आपको टेस्ट का टाइम निकाल करके, है ना, जो भी आप मॉक टेस्ट देते हैं उसका टाइम रिड्यूस करिए, टेस्ट दीजिए, उसको एनालाइज करिए, जो गलती है उसमें सुधार करिए, फिर नेक्स्ट टेस्ट दीजिए, और बचे हुए टाइम पे इन दोनों पर आप पढ़ने में समय दीजिए। ठीक है, रिवाइज करिए, पढ़िए, है ना, और ज़्यादा जि-, जितना हो सके कंटेंट बेहतर, और इन सब में सिर्फ प्रैक्टिस। तो टेस्ट का टाइम रिड्यूस करके फिर आप घंटे गिनिए, और घंटे गिनने से कभी सिलेक्शन नहीं होता है कि अरे हम तो इतना घंटा पढ़ लिए, पंद्रह घंटा पढ़ लिए। कुछ लोग क्या करेंगे, हाँ वही बात है, कुछ लोग लगातार दो घंटे चार घंटे, अरे तीन घंटे पढ़ो यार, चार घंटे पढ़ो, तीन घंटे दो घंटे, बहुत पढ़ाई होती है। पढ़ाई कह रहा हूँ यार, टेस्ट और उसका एनालिसिस नहीं कर रहा हूँ, पढ़ाई। तो अब क्या है, लोग ऐसे सोते रहेंगे, घूमते रहेंगे, टहलते रहेंगे, तीन घंटे भी नहीं दे सकते, दो घंटे भी नहीं दे सकते, चार घंटे भी नहीं दे सकते पढ़ाई के लिए। और जब वैकेंसी आएगी, फॉर्म भरेंगे, तब अमानवीय रूप से एकदम से भयंकर बनाएंगे अपना टाइम टेबल, और लगेगा कि बस वो एक ही घंटा सोएंगे, और एक ही घंटे के बाद चौबीस में से तेईस घंटा तो पढ़बे ही करेंगे।
तो फिर उनके लिए फिर कोई दिक्कत नहीं है, वही बात है, दो मिनट की मौन धारण वाली बात हो जाएगी सिलेक्शन के मामले में। तो आई होप आपको बात समझ में आई होगी। अर्थात आपका सबसे बड़ा रोल प्ले करने वाला है रीजनिंग और Hindi. Hindi जीके जीएस तो जीके जीएस पता नहीं कहाँ से कितना, तो साठ से सत्तर बेहतरीन है। Hindi में आप पूरा नंबर एकदम से टिट्टो सेम टू सेम सैंतीस है तो सैंतीस ला सकते हैं आप, ठीक है। और इनमें भी कुछ नंबर कटेंगे, मुख्यतः आ जाएगा, बाकी मैथ्स में भी आना है। तो यही चीज़ है जो सिलेक्शन दिलाएगा। और समय है, कमांड करिए, सब पे काम करिए, बेहतरीन नंबर लाइए। इसमें कौन सा डाउट होना चाहिए कि नहीं अब कट ऑफ पार किए कि नहीं किए, है ना। तो बॉर्डर से दशमलव डेसिमल में एक दो नंबर से रहने में फिर समस्या बहुत हो जाएगी, ठीक है ना। तो आई होप मैं आपको शायद जगा पाया हूँ और कुछ चीज़ें जो है आपको समझ में आई होंगी, है ना। और इसको आप अमल में लाइए। बहुत ज़्यादा मतलब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि नहीं एकदम से पूरा फॉलो करिए, मैं कुछ ऐसा नहीं बता रहा हूँ कि आपको, मैं ये बता रहा हूँ कि किस में क्या होने वाला है। मैं strategy नहीं दे रहा हूँ कि नहीं इतने बजे से इतने तक लगातार पढ़ते रहो, सर ऊपर करके पढ़ो तो कभी सर नीचे करके पढ़ो, ऐसा कोई नहीं, ठीक है। वो आपकी मर्जी है, आप अपने हिसाब से टाइम मैनेज करिए। टाइम मैनेज करने के बाद आप अपना टाइम अध्ययन में दीजिए, ठीक है ना। और सिलेक्शन उसी का होगा जो लगातार प्रैक्टिस में रहेगा, है ना, अध्ययन करता रहेगा, सिलेक्शन उसी का होना है। तो बिल्कुल तैयार हो जाइए, बड़ी भर्ती आने वाली है, इसके बाद फिर नहीं मौका मिलेगा, है ना। फिर इसके बाद मौका नहीं मिलना है, फिर अपने आ, पाँच साल के लिए फिर आगे छोड़िए कि पाँच साल के बाद तो पता नहीं जब तक एज ख़त्म हो जाएगी तो ख़त्म मामला, ठीक है ना। तो इस वीडियो में बस इतना ही। कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो, मोटिवेटेड लाइंस लगी हो या बातें समझ में आई हो तो आप जो है वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।